Hi friends, welcome to Ravi Technical. दोस्तों Flipkart के बिग बिलियन डेज आ रहे हैं और आप भी उसका बेसब्री से इंतजार करते होंगे। तो लेकिन दोस्तों अगर आप ऑनलाइन परचेसिंग करते हो और ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो कभी-कभी आपके साथ Fraud भी हो सकता है। दोस्तों मेरे साथ हुआ है, अगर आपके साथ ना हो तो इसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये boat Rockerz के Headphone है। ये Headphone अभी मार्केट में बहुत बढ़िया चल रहे हैं क्योंकि इसकी प्राइस और साउंड क्वालिटी बहुत ही बेस्ट है। लेकिन मेरे साथ दो बार ऑनलाइन शॉपिंग मैंने Flipkart से किया था, लेकिन मेरे साथ दो बार Fraud हुआ है। दो बार मुझे Duplicate Headphone दे दिए हैं। मैंने ओरिजिनल के पैसे भी पेड किए और फिर मुझे Duplicate प्रोडक्ट आया। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ओरिजिनल या Duplicate कैसे आपको पहचानना है ये Headphone. तो दोस्तों इसके लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी होगी। मैं प्रूफ के साथ आपको दिखा दूंगा कि कैसा मुझे वो Duplicate आ गया है। तो इसको, इसके लिए आपको ये वीडियो आपको पूरी देखनी होगी। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल Subscribe जरूर करना और चैनल Subscribe करने के बाद बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही टेक वीडियोस मैं आपके लिए लाते रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
दोस्तों मैंने boat Rockerz 255 headphone, Bluetooth headphone flipkart से ऑर्डर किए थे, मतलब Flipkart से परचेस किए थे। और ये है उसका बॉक्स, ये है seal pack flipkart boat Rockerz 255 headphone. मैंने जो किए थे दोस्तों वो रेड और ब्लैक कॉम्बिनेशन कलर था और मैंने परचेस किए थे 1299, मतलब 1299 रुपीज़ में परचेस किए थे दोस्तों। लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे Duplicate प्रोडक्ट दे दिया दोस्तों। तो हम देखेंगे पैकिंग, उसका जो बॉक्स रहता है वो सब उन्होंने जैसे का वैसा कॉपी किया है और Headphone दिखने में भी जैसे कि वैसे दिखते हैं। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे उसे इजीली पहचान सकते हैं, ये Duplicate है या ओरिजिनल। अभी देख सकते हैं दोस्तों ये बॉक्स, ये एग्जैक्टली जैसा boat Rockerz 255R नाम का मॉडल तो मुझे तो नहीं पता है दोस्तों, लेकिन ऐसा मॉडल अवेलेबल नहीं है। जैसे ही आर आ जाए आपको पता चल जाएगा कि ये Duplicate है। और मैं उस सेलर का नाम भी बताता हूँ आपको जिस सेलर ये Duplicate headphone प्रोवाइड करता है। मुझे दो बार मिला है दोस्तों। देखो अगर पैकिंग में भी अंदर जो भी एक्सेसरीज मिलेगी जैसे आपको ओरिजिनल में मिलती है सेम वैसे ही मिलेगी दोस्तों। आप देख सकते हैं इस पर, ये देखो यहाँ पर उसने छोटा सा केबल दिया हुआ है, अंदर वारंटी कार्ड ये सब दिया है, जैसा boat का ये, ये जो ईयरबड है वो भी दिया है उन्होंने, ये boat Rockerz का वारंटी कार्ड भी दिया है, 1 year warranty for this product. ये सब कुछ जैसे ओरिजिनल है वैसा उन्होंने कॉपी किया है, लेकिन ये Duplicate है दोस्तों। अभी हाँ, अभी ये देख सकते हैं हम मेन प्रोडक्ट को। अभी आप देख रहे होंगे ये है रेड और ब्लैक कॉम्बिनेशन में मैंने ऑर्डर किए थे। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि इसका जो मैग्नेट है वो बहुत ही लूज, मतलब बहुत ही लूज है, वो स्ट्रांग मैग्नेट नहीं है। ओरिजिनल का बहुत ही बढ़िया मतलब स्ट्रांग है। ये इधर ही पता चल जाता है यार ये थोड़ा तो, अ, सस्ता वाला Headphone है। तो और, और एक बात दोस्तों, इसका जो, अ, केबल क्वालिटी, वायर क्वालिटी है वो भी बहुत ही भंगार क्वालिटी का वायर यूज़ किया है उन्होंने। हमें अच्छा हाथ में लेने के बाद ही फील आता है यार ये Duplicate प्रोडक्ट है, ये ओरिजिनल नहीं है। हम अब हम इसे चालू करेंगे और ये चालू करने के बाद दोस्तों इसने ऐसा बोलना चाहिए, you plug into nirvana. ऐसा बोलने बोला नहीं Headphone तुम्हारा तो समझ लेना ये Headphone हमारा Duplicate है। तो ये ऐसा नहीं बोलता है कि you plug into nirvana, तभी बोल समझने का कि ये Headphone Duplicate है। दोस्तों इसका केबल क्वालिटी पे हमें बहुत बहुत ही इजीली फील आता है कि यार ये Duplicate क्वालिटी का Headphone है। और भी हम इसका डिटेल में जानेंगे कैसे हम उसे पहचानेंगे दोस्तों। अब ये जो दो फोटो देख रहे हैं आप, ये जो ब्लैक वाला है और ये जो रेड वाला है, जो ब्लैक वाला है वो ओरिजिनल है और जो जो रेड वाला है वो Duplicate है। दोस्तों ये मेरे पास ऑलरेडी boat ब्लैक वाला था, मैंने दोस्त के लिए ये रेड वाला ऑर्डर किया था, लेकिन ये Duplicate मुझे मिल गया है। दोस्तों हम इसे कैसे पहचानेंगे? सबसे पहली बात, सबसे पहली बात है उसका क्यूआर कोड। ओरिजिनल वाले पे हमें एक क्यूआर कोड मिलता है, वो स्कैन कर, उस पर लिखा होता है स्कैन फॉर वारंटी, और Duplicate वाले में हमें वो देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। दोस्तों और दूसरी एक बात है, इसमें जो है अभी, हाँ ये देख सकते हैं आप दोस्तों, यहाँ पर Duplicate वाले में और ओरिजिनल वाले में कितना डिफरेंस है। इसका जो केबल पे या ओरिजिनल में केबल में ऐसा थोड़ा ये दिया है और Duplicate में मैंने येलो कलर में ओरिजिनल का मार्क किया है और रेड कलर में Duplicate का, देख सकते हैं आप दोस्तों। इधर भी जहाँ पर आप उन चार्जिंग का सॉकेट है वहाँ पर कैसी डिज़ाइन है देख सकते हैं, ओरिजिनल में अलग है और Duplicate में कितना डमी मतलब फालतू डिज़ाइन दिया हुआ है उन्होंने दोस्तों। इस, इस पर भी आप इजीली पहचान सकते हैं यार ये ओरिजिनल है ये Duplicate है दोस्तों। और दोस्तों और हम जानेंगे डीप में इसके बारे में, लेकिन दोस्तों अगर आपको ये Duplicate Headphone मिल जाए तो आप बेझिझक रिटर्न कर सकते हैं। उस सेलर का नाम भी मैं आपको बताता हूँ वीडियो के एंड में, क्योंकि इस सेलर दो बार मुझे मेरे साथ उस सेलर ने Fraud किया है। उसका लोकेशन के साथ आपको नाम भी बताता हूँ, वो Flipkart पे सेलर है दोस्तों। दोस्तों ये और ये देखो तीसरा बात, ये देखो दोस्तों यहाँ पर टॉप पे ऐसा आता है कि Duplicate और ओरिजिनल में, और ये जो बॉटम पर केबल मैंने जो बताया था केबल ऐसा कनेक्ट रहता है। और एक बात, ओरिजिनल में जीरो फोर टू जीरो नाम का एक कोड आता है लेफ्ट के नीचे, Duplicate पे हमें वो देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। दोस्तों आप इस, इस वीडियो को देख के बहुत ही इजीली पहचान सकते हैं ये ओरिजिनल है या Duplicate. ये देख सकते हैं हम ओरिजिनल और Duplicate दोनों Headphone आपको दिखा साइड बाय साइड दिखा रहे हैं। और Flipkart पर एक सूरत में, गुजरात में एक सूरत का सेलर है दोस्तों, वो Fraud Headphone मतलब Duplicate Headphone प्रोवाइड कर रहा है दोस्तों। मेरे साथ दो बार उसने सेम, मेरे दोस्त को मैंने ऑर्डर किया था ना, सेम वहाँ से मुझे Duplicate प्रोडक्ट दो बार आया, दोनों बार मैंने वो रिटर्न कर दिया और मैंने रिफंड के लिए क्लेम किया। कस्टमर केयर को भी फ़ोन करके मैंने यही बताया कि ये बंदा Fraud है, मेरे साथ दो बार इसने Fraud किया है। तो कस्टमर केयर बोले कि ओके आ, हम आपको रिफंड दे देंगे, और मैंने रिफंड ले लिया है। और ये जो Headphone है आप देख रहे हैं, ये मैंने अमेजोन से परचेस किए हुए हैं सेल पर। आ, तो लेकिन दोस्तों अभी अभी बिग बिलियन डेज है, तब बिग बिलियन डेज पे इसकी प्राइस बहुत ही ड्रॉप हो जाती है, मतलब वन थाउजेंड के नीचे आपको ये मिल जाते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया Headphone है। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, पसंद आया तो लाइक कीजिएगा।